हेलो एबरिवन जै हिंद आज हम आपका सेगंड चप्टर स्टार्ट करने वाले हैं हमने फार्स चप्टर कल आपको अप्लूड किया और आपका फीडबेक दखके हमें बहुत अच्छा लगा सो तैंक यू सो मच इतना अच्छा रेस्पोंस देने के लिए आपका रेस्पोंस हमें मोटिवेट करता है और एक लेक्टर बनाने के लिए हम कोशिश करेंगे हम आपको एक रेगुलर एक टॉपिक प्रोवाइड करने के लिए हमारा तर्गेट है कि पूरा क्लास 6 से लेके क्लास 10 तक पूरा SCRD हम आपको लाइन वाइन आपको पूरा समझाए फिर उसके बाद आपको at the end of the session यह चाप्टर के बाद खतम होने के बाद हम आपको MCQ series भी प्रोवाइड करा है ताकि आपको समझ में आ जाए कि हमें कितना अच्छे से topic को समझ में आया तो हमारा parallel में हमारा reasoning का क्लास चल रहा है हमारा math का भी चल रहा है तो हम math हम आपका math कबर कर रहे हम आपका reasoning कबर कर रहे हम आपका social study कबर कर रहे हम आपका gsb कबर कर रहे आपको एक class आपको जोग्राफी का marathon मिल चुका है reasoning का भी marathon classes मिल चुका है और उमीद है आपका preparation बहुत अच्छा चल रहा होगा हम जो भी marathon classes ले रहे या फिर जो आपका MCQ test ले रहे वो सारा previous share questions से हम ले रहें MCQ set में यह है कि मतब previous share question को direct pattern में ले लिया और marathon classes में जैसे कि quality में कौनसा कौनसा previous share question आया वो पूरा one time ले लिया आसा मिस्ट्री में कौनसा कौनसा previous share question आया वो one time ले लिया इसे हिसाब से हम आपको cover करके दे रहे हैं तो चलिए सर शुरू करते हैं शुरू करने से पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अपने प्यारे चैनल को आप सब्सक्राइब करकर रख दीजिए और चलिए सर हम स्टार्ट करते हैं lesson number two यह बहुत important session होने वाला है क्योंकि यह काफी deep topic है और बहुत कुछ समझने वाला topic है यह आप तुला last तक बने रहेंगे क्योंकि इसमें काफी death में जाना पड़ेगा बहुत understanding topic है और काफी मज़े से पढ़ने वाले तो आप बहुर विल्कुल भी नहीं होंगे तो चलिए सर शुरू करते हैं chapter number two name है आपका the shape and the size of the earth, earth के बारे में हमें जानना है understand about the size shape of the earth with the help of a globe, globe आपको पत the parallels of latitude किया होता है उसका parallel किया है यह सब सारा चीज देखना है identify the heat zones of the art कहां कहां पर जग ज्यादा गर्मी है northern meridians and longitude locate the place with the help of latitude and longitude बहुत ही अच्छा वो हम सारा चीज हम यहां पर पढ़ेंगे तो रहा फास फास चलेंगे जहां पर explain करना होगा वहां पर करेंगे और नहीं what idea do you get about the shape of the earth generally we say the earth is round but in reality it is not so हमें हमें पता है कि earth round है लेकिन original round होता नहीं है हम सब को पता है on the picture below the earth is compared with a circle the shape of the earth is taper at the two ends a and b taper मतलब तो रहा हाल का सब प्रेस क्या गया है मानलीजे air point में और यह जो आपको air point और b point दिख रहा होगा आपको this air point and this b point यह जो निचे वाला जो b point यह आपका इसका बात कर रहा है यह b point का you might have seen a globe it is a model of the art हाँ वो जो ग्लोब हमारे घर में आपको दिखता नहीं है लेकिन हाप पहले तो था लेकिन अभी भी मिलता है online पे you might have seen a globe it is a model of the art we can consider it as a miniature representation of the art यह आप सब को ग्लोब देखा होगा ना सर्वा सर्कल जो हमारे घर में रहता था वह हम मानते थे कि वही हमारा आर्थ हमारे घर में आ गया वही चीज़ हम मानते थे और इसी एक पेटर में हम उसका geographical location बगर हम निकलते थे ठीक है सर चलिए सर हम आगे बढ़ेंगे a globe is round in shape but it is difficult to show the elliptical shape of the earth in a globe so for our convenience the earth shown is round in the globe obviously अगर round नहीं होगा तो हमें clearly present नहीं कर पाएंगे तो इसलिए round shape में वह किया गया था लेकिन actually वहता नहीं है let us know shape the external appearance of an object is shape shape क्या है वह आपको पता है external structure जो चीज़ बताता है बोल रहा कि size क्या है यह चीज़ हमारे लिए important नहीं है फिरा मागे बढ़ेंगे imagine how bigger is the size of the earth collect a ball and mark on it a take a thread or or a the rope and move it round the ball as shown and back again to a now use a scale to measure the length of the thread rope the length of the thread rope will be few centimeters only likewise if you measure the earth circumferences will be 4000 circumference यह वाल अप यह तक दिस अगे important अगर हम circumference मतलब जो आउटर बाउंडर ही यह ना sir if we measure the earth the circumference will be 40,000 कितना दिखा रहा है sir हमारा 40,000 तो आप यह चीज़ ध्यान में रखेंगे circumference दिखा रहा है आपका 40,000 ठीक है एक चीज़ अभी तक हम ने सिंखा circumference होता जो outer boundary है ना सर वो outer boundary के बात कर रहा है look at the globe below have you seen a stick placed through the globe like the globe a line has been imagined connecting the north pole and the south pole of the earth यह आप सबको पता होगा ना globe यह से होता था ना सर हमारे गर में यह चीज़ आपने ज़रूर देखे होंगे यह वाला globe है आपका और यह मीटीर से एक्सटीक होता था और इसी से यह वाला पुरा round होता था अगर आपको याद आ रहा हो रहा होगा तो बोला कि यहाँ पर नाम दिया दिया वह नौर्थ पोल नाम दिया और उसका उल्टा साइड क्या नाम दिया साथ पोल और यह जो लाइन है सर उस लाइन को क्या बोला जा रहा है एक्सिस बोला जा रहा है इसको नाम दिया हमने एक्सिस बहुत ही अच्छा फिर हम आगे बढ़ेंगे सर, the earth rotates on its axis from west to east, कौनसे direction में rotate करता है सर, हमारा direction rotate करता है west to east, बाकि सब planet ही west to east करता है, कल हमने पढ़ाता, वेनस एक अकेला ऐसा planet है, वेनस एक अकेला ऐसा planet है, जो rotates किसे करता है आपका east to west, यह उल्टा होता है, यह हमने कल पढ़ाता, ठीक है सर, फिर हम आगे बढ़ेंगे, बहुत अच्छा आपको यादार होगा, remember that in reality the poles are static, obviously, poles तो हीलेगा नहीं न सर, like the stick used in the globe, the earth does not have such stick, the axis is only an imaginary, आप आर्थ में तो ऐसा stick तो होता नहीं, यह वाला line का बात कर रहा है, यह वाला बात कर रहा है, इसका बात कर रहा है, अभी देखी वह आपे stick तो नहीं होगा, लेकिन आप यहाँ पर समझाने के लिए, एक imaginary line लो, imaginary line ड्रो किया गया, और इसी imaginary line को क्या नाम दिया गया है, सर, axis नाम दिया गया, इसको हम बोलेंगे, axis, बहुत ही अच्छा, फिर उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे, और यह चीज़, फिर लोक अट the globe 2.5a, 2.5a मतलब पहला बात कर रहा है, 2.5a, this is a, dotted line has been marked on the globe, likewise an imaginary line has been dot drawn on the earth in west to east direction, it is a equator, इसको क्या नाम दिया गया है, सर, इसको नाम दिया गया, equator, sorry, this equator is axis of line है न, this axis of line को क्या बोला जा रहा है हम, this axis of line को हम बोल रहें, equator, this is again an axis, axis मतलब एक line, और यह line को हमने नाम क्या दिया, यह लाइन को हमने नाम दिया सर, equator हमने नाम दिया, ठीक है सर, तो यह वाला लाइन को हमने नाम दिया, this is my equator, इसको हमने नाम दिया, equator आपको दिख रहोगा, बहुत ही अच्छा, इस imaginary axis को क्या नाम दिया सर, हमने equator नाम दिया, और इसका direction है, east to west, likewise imaginary line has been drawn on the earth in east to west direction, अभी important है यह वाला, अब ज़रूर यह चीज मार करके रखेंगे, अब दिखें, important क्या है, likewise an imaginary line जो है ना सर, has been drawn on the earth, यह imaginary line जो दिख रहा है, यह कौन से direction है, east to west है, east to west, यह east to west है, ठीक है सर, और यह east to west जो line है, इसको क्या बोला गया, equator, तो इसलिए आज हमने एक नया चीज equator का direction क्या होता है, सर, equator का direction होगा, east to west, ठीक है सर, clear है, उमेद यह आपको यह वाला clear हो गया होगा, और हमारा rotation, earth कौन से direction में rotate करता है, west to east, आर्थ जो डायरेक्शन में रोटेट करता है उसका उल्टा होता है एक्वेटर का ठीक है सर्फ उमेरे आपको क्लियर हो गया होगा बहुत ही अच्छा इसे लिए फिर हम आगे बढ़ेंगे इक्वेटर डिबाइज दे आर्थ इंटू इक्वेटर इफञें डो इक्वेटर ब्लाइज करता है नोर्थ ऑ्यटर इक्वेटर दीकरा हो गयाए श्थ्टा पार्ट को यह बोला गया southern hemisphere यह हम सब को पता है now we have learnt that equator is an imaginary line dividing the earth equally into the northern and the southern hemisphere वो हो थी अच्छा to determine the location of a place on the earth surface we need to take the help of equator हमें equator चाहिए to determine the location of the place on earth surface we need to take the help of equator अभी एक टर्म ओर आ गया अब पहले हमने पढ़ाता क्या देखे सर यह वाला हमने पढ़ाता equator अब बोलेंगे सर यह equator का ज़रूरत क्या है equator का ज़रूरत यह है क्योंकि हमें कहां पे कौन से place में कौन location में है कौन से country कौन से location में है उसको define करने के लिए हमें किसका ज़रूरत पढ़ेगा सर हमें ज़रूरत पढ़ेगा आपका इस equator का the part of the earth which is towards the north of the equator is called northern hemisphere अभी हमने आपको बोला the part of the earth which is in south part of the equator is called southern hemisphere northern hemisphere and southern hemisphere होता है a set of circle have been drawn running west to east अभी हम ने किया था तो यह वाला यह हमारा देखिए यह वाला यह circle है ना circle पुरा आर्थ को यह से rotate किया गया इसका यह वाला जो फिका 2.6 figure देखिए these are called parallels obviously एक दूसरे लाइन एक दूसरे के लाइन क्या है मेरा parallel है these are called parallels उसको parallel बोला जाता है कि एक दूसरे के साथ equal distance पे है generally we measure the distance in meter in kilometer miles etc वोने spherical earth surface parallel measured in degree generally हम जो measure करते हैं सर डिस्टेंस जो measure करते है वो distance measure करते हैं सर लेकिन यहाँ पे जो equator होगा ना आप देख रहे होंगे equator का degree equator का कौन से फर्म में दिया हुआ degree फर्म में दिया हुआ है तो measured in degree equators are measured in degree बहुत ही अच्छा the value of equator is zero degree which means zero degree latitude इसको अगर यह zero degree पे है तो हम क्या बोलेंगे zero degree latitude line or zero degree latitude और parallels are not all the all parallels of the north of the equator are called north latitude जो आपका जो लाइन सापका north direction में है उसको north latitude बोलेंगे और जो लाइन पेरालल लाइन सापको south part में मिलेगा उसको हम क्या बोलेंगे south latitude बोलेंगे बहुत बहुत easy for the purpose of better observation on the globe after every one degree parallel lines are drawn मतलब every degree में हर एक डिगरी में आपका कितना है सर एक parallel line ड्रो किया गया तो आगर हम बोलेंगे कि total कितना total कितना lines है तो आप इससे आप अंधाजा लागा सकते हैं कि अगर आप एक लाइन हर मतलब total for the purpose of better observation on the globe after every one parallel one degree हर एक डिगरी पे हर एक डिगरी पे आपका एक लाइन ड्रो किया गया है बहुत ही अच्छा एगें यह मार्कर करके रखेंगे यह चीज़ आपको बहुत सकता है कि आपका latitude हर कितने डिगरी के बाद आपका ड्रो किया गया और वान डिगरी के बाद रो किया गया since the equator represents the zero degree latitude equator to zero में होगा obviously the distance from the equator to either of the poles is 90 degree obviously वह ओला कितना डिगरी होगा आपका 90 डिगरी होगा for example the northern hemisphere 5 degree north latitude 10 degree north latitude 15 degree north latitude again southern hemisphere 5 degree north south latitude 10 degree south latitude 15 degree south latitude etc मतब 55 करके वहरा मार्क किया गया है मतब पहले 5 degree पे एक लाइन ड्रो किया और फी 10 degree में एक लाइन ड्रो किया जैसे northern में भी 5 डिगरी जा रहा है जा रहा है नौर्टन में 10 जा रहा है जा रहा है नौर्टन में 10 जा रहा है आपका यह से बोल रहा है पेरालल ही होगा बहुत यह अच्छा सरम आगे बढ़ेंगे इन अबब पिक्चर इट इस सीन देर शेप ऑफ दे सर्कल्स मेंट बाइच ऑफ द पेरालल्स इन नौर्टन साउथ और इक्वेटर ग्रेजुली बिकम स्मोलर और इन 90 डिग्री नौर्टन साउथ को सब्क्राइब का बात हो रहा है अब यह चीज मारकर करें के ट्वें ट्वेंटीटीटीट में लाटमें होता है शर्टोपिक ऑफ क्यंसर 23인데 Till johnme the लेटीटूट में नोर्ध हेमिस्पियर में मिलता है आपका ट्रोप् Carner, बोहती अच्LY queste चलिए सर सर हम आगे बढ़ेंगे, ट्रोपिक अफ टैपरीकॉण देखिए, नोर्थ मिलेगा cancer और south में मिलेगा Capricorn Capricorn कांपे मिलेगा सर साथ पे degree आपका से में यहां पे 23 डिग्री और यहां पे 23 डिग्री ठीके सर उम्मीद ही आप क्लियर हो गए होगा अभी एक कैसे शोट्रिक बनाएंगे आप कुछ एक शोट्रिक बनाएए आप हमें कोमेंट सेक्शन में बोलेंगे कि इसका शोट्रिक क्या हो सकता है कि cancer में नॉर्थ और Capricorn South में होता है बाकि डिग्री तो हमारा सही में है और फिर उसके बाद आएगा 66 66 फिर उसके बाद आएगा आपका North Latitude में और Antarctic Circle आएगा आपका South Latitude में और वो डिग्री होगा 66 66.5 डिग्री वन बाइट उसके बाद फाइव फाइव तो फिर दूसरा एगीन इस वेरी इंपोर्टन शार यह बहुत इंपोर्टन है होने वाला है यह वोला traffic of Capricorn यह तो आभी हमने डिसकास किया और यह है आपका 66 यह वोला दूसरा डिग्री है 66 डिग्री नॉर्थ नॉर्थ में होगा तो आपका Arctic Circle होगा और आपका South में जाएगा तो Antarctic तो आभी देखिए North पे आपको दो मिला North में मिला आपको सर क्या मिला आपको North में मिला आपको Cancer और फिर North में आपको क्या मिला सर Arctic Circle मिला Arctic यह वह भला होगा आपका Arctic टीक है सर कुमीद है खलیर हो गया होगा फिर हम आगे बढ़ेंगे और South पे क्या मिल रहा है आपको Capricorn और capability तो अगर आप इस सबसे देखेंगे कि ट्रोपिक ओफ कैंसर कैंसर वार्ड चोटा है एंटर्टिक वार्ड बड़ा है तो चोटा वार्ड ले जाएगा नौर्थ और बड़ा वाला वार्ड आएगा हमारा साउथ ठीक है सर इसे बात के लिए वावा हो जाए क्या शोट्री बनाए अरे सर बहुत ही अच्छा आप हम उमीद है आप कभी नहीं भूलेंगे जब भी आपको डाउट होगा हमें तो अप्षोन ही सिलेट करना है ना सच जब अप्षोन ही आज हमज में आ जाएगा मतलब हम एक चोठावाड था था तो हम नर्स पर लेकर गये गये थे और बड़वाला वाड़ हमYAंटर्ट के लिए आएगा आपका North के लिए आएगा आपका Cancer और Capricorn के लिए आएगा आपका 23.5 डिग्री और आपका Capricorn और Antarctic के लिए आएगा 66.5 डिग्री बहुत ही अच्चा बहुत ही अच्चा यह वही चीज आपका डिटेज डिसकास किया गया है अब यह डाइग्राम आपके लिए पेरासिटेमल होने व हो गई है तो यह वाला देखिए यह देखिए नॉर्थ पोल आ गया फिर आक्टिक सरकल आ गया फिर यह देखिए ट्रोपिक ऑफ कैंसर आ गया तो अभी कुछ जोन आपको देखना है सबसे उपर में जो होगा ना सर वह जोन आएगा आपका फ्रीजिट जोन अब मैं तुर में लुमत को आपफ नाम किया गया देया गया फिरिजिट जोन रेजिट जोन अमारा कहां से स्टाट होगा सर देखिए 16.5 डिगरी के बाद हमरा फिर जॉन स्टाट होगा ठीक है सर यह बद प्रेसदि हो रहा है इसको फ्रिजीड्च जोन इसलिए बोला गया ताकि यह वाला यह फ्रीजिंग जोन बाइक यह तो नॉड्ट impact, हैं आपका 2030 फ्रमाइब्चक शाफ एक राइन zone एक आपको दीख रहा है सौध टेंपरी जो not में जहां पर टेंपरेश पाए जाएगा उसको हम बोलेंगे भी आपको वहँआ ही होगा सर बहुती अच्छा चलिए फिर उसके बाद यह जो इक्वेटर का जिरो से लेकर 23 तक है देखिए डिगरी कौन सा कौन सा याद करना है चलिए सर फिर हम आगे बढ़ेंगे उमीद है आपको समझ में आ रहा होगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो परते परते चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए लाइक का बटम भी दबा दीजिए और कोमेंट एक कोमेंट भी कुछ अच्छा सक पोइंट गिरिएगा तो ज्यादा हीट इनर्जी मिलेगा जैसे कि दूफर का टाइम डरेट एनर्जी गिटता है डरेट सान उपर होता है तो सबसे ज़्यादा गर्मी उस टेम पर होता है ऑन दी आधर हैं ता प्लेशेस वैदा सान्रीश फॉल इन स्लेंटिंग वे स्लेंटिंग मने सब्सक्राइब तेला बैखा हुई या मतलब बेंड होके वे रिसीव ता लेस हीट बहुत कम मिलता है तो अन्डेस्टें दफेक्ट लेटस दू दू दा फोलुई एक्प्रिमेंट आरे हमें यह एक्प्रिमेंट नहीं करना है इने कॉंप्लेट डर्क रूम सुच और्स ला मोरा आये है अब यह जो हमदिश्क करने वाले थीन पार का हीर्ट मील रहे है ुश को लेकर हमने कितना हीट गितना किया तीन हीट जोन गया अभी हमें आपने आपको बोला था कि टेंपरेट जोन हमारा कहां से कहां तक हुआ था 23.5 से लेकर 66.5 तक हुआ था ठीक है ना सर्याद हो रहा होगा आपको उम्मीद है चलिए सर फिर हम उसके बाद आगे बढ़ेंगे वही चीज़ आपको यहां पर तोड़ा डिटेज में डिसकास किय गया और कुछ नहीं एक बार रिडिंग मांड लेते रिडिंग मांने में क्या जाता है तो रिडिंग मांड ने से पुरा क्लियर हो जाएगा चलिए सर स्टार्ट करते हैं कि दा टॉरीड जोन ओल प्लिसे लॉकेटेट बीटून ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एंड टेंपर को मिलता है दा टेंपर रिडिड जोन प्लेसे आउसे आउसे लेके 66.5 तक होगा बहुती अच्छा दाज रिचिब लेसे इन दे नौर्थन हेमिस्पर एरिया बीटून ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और आर्क्रिक्स 66.5 नॉर्थ लाटिटीट इस नौन आर्टीट इस नौन आर् इसमें कुछ इतना एक्स्परिन है नहीं क्या नहीं गया बस वही डिगरी को ही बता गया जो हम पहले आपके साल डिसकस किया तो जिरूरी नहीं है बस आपका फिगर देखले से आपका हो जाएगा फिर उसके बाद सार आप आके बढ़ेंगे दा फ्रिजिट जोन बियोंड आंके बसी बढ़ emple d water in this area remains in solid form almost 412 तेलतमस जने एक आफिर टाल जैग्सलेम संद आखिस यूरर्ड शया टॉम पर अखिर बाद रखर मढद सार प्रिजीर मलत हमि फोट्रा जान हटर फैसमां रोग नहीं मतलब यहाँ पे जो भी होगा ना सर या बोलते ना 6 मेह जा-एनर यह वर चैमी न राथ बोलते है यही पे होता है आपका फ्रिजिट जोन क्योंकि वहां पे लाइट नहीं गिरता है फिर हम आगे बढ़ेंगे फिर उसके बार लेटास कम तू अनदर एस्पेक्ट इस दारंग डिस्टिक्ट दा सिंपल अंसर विल बी ओन नौर्दन बैंक ऑ द गुएट इस रिविश्ट देट लोकेशन दो प्लेश इस डिटेनमाइन इन दा कॉंटेक्ट व द आधर इंपोर्टन प्लेश और फिच फीचर मतलब कोई भी एक लोकेशन का कोई एक जगे का लोकेशन अगर बताया जा रहा है तो किसी एक रेस्पेक्ट में बताया जा र लेकिन अब यह तो ग्लो अगर वाल्ड में अगर यह लोकेशन माना जा रहा है तो हम उसको ओवियसली हम तो नहीं बोल सकते क्या अमेरिका में वह उनके घर के पास मेरा गर है आप तो यह चाजी बोल नहीं सकते तो उसको डिफाइन करने के लिए आपको किसका हेल्प लेन właakस में मिल रहा यह तो ड्री नाथ में हमें क्या मिला था अब बोलिए है यह 26 डीक्री नौणहर्थ में तो कुछ तो मिलता है यह आपको बोला था नॉर्थ में आमारा स् disproportionate वाड होगा कि तो यह वोला हमने अभी आपको पड़ा जाता की 23 अभी हमने आपको बोला था कि 23.5 में हमार 24 23.5 में नर्थ में अमरा क्या मिलताता तस्टिक ट्रोपिक अफ कसरा रिंटाते तो तो ग्वरति से तो ट्रोपिक को द्टर गॉपर होते प्रोडेशन होंना हजारी बाग ओव जाड़क अंडेंज राजगार्ड और माईदर प्रदेश लोकेटे 24 देग्री नौर्ट प्रड़ल बर्ड़क प्लेश नौर्ट सिच्वीटेड टूगेदर अब बोलड़ा कि एक लाइन से तो हमारा पेट बने वाला है नहीं क्यूTI एक लाइन से हमारा एके लाइन हमारा काफी नहीं होता है तो इसलिए हमें और एक लाइन का ज़रुरूरत है और अभी बोलगा भाई आप लोंके इसके बारे में हम अभी डिटेज्स में नहीं जाएंगे फिर उसके बाद हम बात में डिटेज्स करेंगे हैंस to find out the location of places or object a set of lines have been drawn joining the north pole and the south pole this line are called meridians of the longitude meridians of longitude बोला जाता है ठीक है sir they are semicircular and the distance between them increases to the place steadily until it becomes and zero at the poles is that you will adjust your line in a cell you will know which is you know discusses किया गया है लोगी चूटिये अब देखे लेटीटूट होता है ऐसे लेटीटूट नहीं होना है लेटीटूट होगा आपका ऐसे ऐसे लाइं ऐसे लाइं और मैं वेरी मस्ट मस्ट इंपोर्टिन यह आप याद करेंगे से मेरीडियान वीच पासे स्त्रों मिलता है लों लोंडोन में एस दा प्राइम मेरीडियान उसको हमने प्राइम मेरीडियान ले रख आया बोलेंगे क्यों उसको दा लॉंगिचूड ओफ देट प्लेज इस्ट वर वेस्ट प्राइम मेरिडियन मेजर्ड एज एंगल होस वार्टेक्स इस सेंटर ओफ दा आर्थ जैसे हमने बाकी आपका लेटिटूड भी हमने जैसे डिगरी के रेस्पेक्ट में हमने मेजर किया था अब यह चीज बोल रह है कि यह भी आपका प्राइम मेरिडियन एंगल के रिस्पेक्ट में ही हम उसको प्रेजेंट करेंगे ठीक है बहुत अच्छा कर लेंगे ला लॉंगिचूड ओफ प्लेज इस ओल्वीज एक्स्प्रेश्ट इन डिगरी अभी हमने बको बोला लॉंगिचूड भी हम किस से क रिप्रेजन कर रहें जीरो डिगरी को हम प्राइम मेरिडियन से रिप्रेजन कर रहें बहुत ही अच्छा फिर उसके बस हम आगे बढ़ेंगे there are 180 मेरेटियन डूर्स यष्ट औफ दो प्राइम मेरेडियन ओवियसली अगर हर एक डिगरी में होगा तो 180 होगा आपका इसट वह क्या होगा East और मेर्डियान्स हो और आपका 溜मेर कितना वानिती तो लियाज्ट कीछल गोए आपका 360 बहुत ही अक्षय और रहे पर जैसे 1 डिग्री पर वो वाला वा था इस वाला भी 1 डीपर ही हो रा है इस रही पर रहा है धीज रहे रटने 0 degree to 180 degree east and 180 degree west however the meridians of 180 degree east and 180 degree west is same line a key line obviously look at the globe again parallels have been drawn in west east west direction and the meridians have been set in the north south direction obviously abhi amne discuss kia each of the parallels and the meridians has intersected एडिआदा देखिया अगर यह दूसरे को कि Certмотрate 지대 ऊनला यह व्रोम यह सब पॉइंट में पिया से बनों फंदुन की चीवत लेटीडि यह सब सारा चीज किया कर रहा है आपका इंटर्सेक्ट हो रा है हो रहा है नहीं और यह सारा बोला जा रहा है, ठीक है, if you know the exact latitude and longitude of a particular place, you can easily find out the location, अच्छा, आप बोल रहा है, जो यह intersecting line हाना, that will help us to find the exact location of any place, कोई भी जगा होगा, उसी हाम intersection में हाम उसका मान सकते, बहुत ही अच्छा, से लिए हाम आगे बढ़ेंगे, for example, latitude and longitude of dubri is 26 degree north, अभी देखिया भी हाना, this is nothing but, मेरा coordinate geometry है, class 9 का जो coordinate geometry होगा न, वो coordinate geometry है और कुछ नहीं, this is point will be the location of dubri, or this, this is not again important, यह वाला important नहीं है, यह वाला again important यह कुछ discuss करने वाला important है नहीं, again this is also not important, यह बत बढ़ायागा किसी location को हम कैसे, नाम से कैसे define करेंगे, कैसे मिलेगा वही चीज, अब आजा यह बस important section एक बार discuss कर लेते, line has been imagined through the center of the earth, connecting the earth in the south pole, axis हमने, वो जो imaginary line दिया था ना सर, उसको हमने क्या नाम दिया था, axis of the earth, the line passing through the middle of the earth surface is east to west direction in the equator, equator को direction किया था सर, हमने अभी discuss किया था आपका, कहा गया सर, यह बहला अभी हमने किया किया था, कि हमारा equator का direction किया सर, east to west, और art का movement क आपका west to east, ठीक है सर, यह आर्थ movement और यह वाला equator, art movement का ठीक उल्टा होता है आपका equator, बहुत ही अच्छा, the imaginary lines running from west to east, which are parallel to the equator, are called parallels, हर एक लाइन दूसरे के साथ parallel होता है, imaginary lines running from north to south, east to west, east to west में होता है, west to east, जो होता है, west to east, जो होता है, west to east, जो है लाइन ड्रोग करेंग उसको parallel बोलेंगे, the imaginary lines running from the north to south, which are joining poles, are called meridians, उसको हम meridians बोलेंगे, the parallels located on the north of equator, are called north latitude and parallel located on the south, जो parallel सापका south में है, उसको south equator, south latitude बोलेंगे, और जो north में है, तो north latitude बोलेंगे, the meridian which passes through green, which near London is considered the prime meridian, this is very important, यह हमने आपके साथ detail डिसकास किया था, कि यह आपको ज़रूर साथ करना है, जो meridian, आपका greenwich, greenwich near London, जो meridian, meridian मतलब होता है कि, जो हमारे longitude के रहें, जो देखिए, यह आपका parallels आ रहा है, आपका latitude के साथ, जो line होता है ना सर, ऐसे ऐसे line, इस वाले line को बोल रहें, parallels, जो parallel lines आपका north में मिल रहा है, उसको बोलेंगे, north latitude, जो parallel lines आपका south म मिल रहा है, उसको बोलेंगे, south latitude, ठीक है, सर, clear है, आप यह बोल रहें कि, next आगे बढ़िये, आप आजाए कि, अब आजाए कि, meridians पे, आप ऐसे वसे line होता है, यह वाला, ऐसे वसे line, यह वाला होगा, हमारा, medium, meridian, तो आपका west meridian में में बोलेंगे, तो west meridian में जो line, west direction म में उसको बोलेंगे, west longitude, जो east में होगा, उसको बोलेंगे, हम east, यह वाला, जो east का होगा, तो इसको बोलेंगे, हम east longitude, ठीक है, सर, clear हो गया, अब यह बोल रहा है, यह जो meridian है, यह meridian का बात कर रहा है, यह meridian, जो greenwich से पास हो रहा है, greenwich कहां पे है, near London पे, UK, near London पे, उस उसको प्राइम मेरीडियान माना जा रहा है क्योंकि इसी पॉइंट से हमारा स्थार्ट हो रहा है तो 180 डिग्री इस्ट और 180 डिग्री वेस्ट आर्द से मेरीडियान ओनली और बैसिस ऑफ इंटेंसिटी ऑफ हीट इसार्फिस ऑफ आर्ट इस डिवाइद इन्टो थ्री मेजर जोन कौन सा कौन सा मिला था सर ठोरीड होता था हमारा जिरो से लेके 23.5 टेंपरेट क्या होगा सर टेंपरेट होगा 23.5 से लेके 66.5 और फ्रिजिट आप 23.5 डिग्री और फिर साथ की तरफ टेंपरेट जोन बे जाएंगे तो 23.5 से लेके 66.5 यह फिट से लिखा के दे देता हूँ शायद आपको याद आओ रहा होगा नहीं पता नहीं यह हम डिसकास किये ते कि टोरीड आपका होगा टोरीड होगा आपका जिरो से लेके 23.5 ठी फ्रिजिड जोन ठीक है सर यह नॉर्थ पे जाएंगे तो नॉर्थ पे और साउथ पे जाएंगे तो साउथ के लंग मिलेगा आपको लोकेशन ओफ एनी प्लेस और अब्जेक्टों दार्ट सार्फिस गैन भी फाउंड आउट हुई दे हैल्प लोंगिचुड इन चलिए सराम अभी इसी चाप्टर का आपका एंसी क्यू सीरीज ले रहें और मैं इसमें आपका एराउंड 15 क्वेशन आपका एंसी कू सीरीज में लिया हूँ आप पेड़ पेज में आपको नमबर बांसे लेके 15 तक लिक लिए और अपना अंसर लिके फिर उसके बाद हम आ कर लेंगे अगर आपना फीड़ेख नहीं वोलेंगे तो हमें कैसे बता चलेगा कि आपको कैसा चाहिए ठीक है सर क्यूंकि इसको तो डारेक्टी आपके साथ इंटरक्ट नहीं कर सकते देज़िए सॉर्शियल प्लैटफर्म तो आपको कॉमेंट करके आपको बताना पड़ ग्लोब आपका आर्थ नहीं होता है सर ग्लोब का करेक्ट डेफिनेशन आएगा आपका ट्रू मोडल ओफ आर्थ ठीक है सर फिर नेक्स हम आगे बढ़ेंगे विच आप दा फॉलोइंग आर शोन ओन दा ग्लोब इन दियर टू साइज ग्लोब में क्या क्या चीज रिप्रेजन किया जाता है ओविएसली कंट्रीज कॉंटिनेंट्स और सेंस सब रिप्रेजन किया जाता है तो आंसर विल बिए डी फिर नेक्स आम आगे बढ़ेंगे वाट इस यह वाट होगा वाट इस कॉल्ड एन नीडिल फिक्ष्ट त्रोदा ग्लोब इन टाइटल में टिटल्ट मेंनर मतलब टिल्ट किया जाता है ना टिल्ट मतलब एक त्वहाद का सब टेला करके दिया जाता है तो उसको क्या बोलते अरे सर कितना बार हमने यह चीज बढ़ेंगे क्वेशन नाबर फोर वाट डिवाइज दा आर्थ इंटो टू एक्विएल पार्ट्स दा नौर्दन हैमिस्फियर एंद साथन हैमिस्फियर यह हमने कितना बार डिसकस किया बूलिए सर आंसर इस यह सिवर राइट आंसर इस इक्वेटर बहुत ही अच्छा च छोटा एकी बड़ा है अंब देखिए इसी में क्टम हैगा जाला जैए मारा चोठा है चोटा के साथ नौर्ट था है कि चोटा नौर्ट तैयगा तो बहुत ही अच्छा बखी दिखिए अंसर आया आपका बहुत ही स्मार्ट वहोत अच्छे यह वहला हो जाएगा आपका आ अंसर होगा सी गलत मार कर दिया बी नहीं होगा सर सी नौर्थ में न तो नौर्थ है आपका सी ले जाएगा चलिए फिर हम आगे बढ़ेंगे क्या बोल रहाएं देखिए बीट्वें टू पैरलल्स ऑफ लेटिट्वीट इस दा हो टोरीड जोन सिच्वेटेट टो